Hello guys, welcome back to the playlist. और प्रीवियस वीडियोस में जो है हम cryptography से रिलेटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स डिस्कस कर चुके हैं, encryption, decryption. और जो हमारी cryptography की फर्स्ट वीडियो थी उसके अंदर जो है मैंने आपको पब्लिक की के बारे में और private key के बारे में जो है थोड़ा इंट्रोडक्शन दिया था कि वो वर्क कैसे करती है और किस तरीके से जो है कौन सी की का काम encryption के लिए यूज़ होता है और कौन सी की का काम जो है हमारा decryption के लिए यूज़ होता है। तो हमारा आज का टॉपिक जो है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पब्लिक की, जो हमने फर्स्ट वीडियो के अंदर पब्लिक की के रिलेटेड डिस्कस किया था उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। उसके अंदर हमने जाना था कि पब्लिक की को जो है हम encryption के लिए यूज़ करते हैं, मींस अगर हमें डेटा को इनक्रिप्ट करना है, कोड करना है, तो हम पब्लिक की का यूज़ करते हैं। तो वो जो पब्लिक की होती है उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से हो सकता है कि स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन जिनके पास राइट है, जिनके पास एक्सेस है, वही जो है उस डेटा को इनक्रिप्ट कर सके। तो उसके लिए पब्लिक की का कुछ डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस होता है, तो उसको जो है आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेजरली जो है हमारी पब्लिक की वो चार वेज के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड होती है। सबसे पहली आती है public announcement, सेकंड आती है इसके अंदर हमारी पब्लिकली अवेलेबल directory, थर्ड आती है public key authority and fourth and last one is public key certificates. तो ये जो है हमारी चार टाइप्स की इसके अंदर हमारी डिस्ट्रीब्यूशन है पब्लिक की की, और इन सभी को जो है मैं इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। और साथ ही साथ जो है इसी वीडियो के अंदर जो है कुछ हम real world protocoals discuss करेंगे, जिससे जो है हमारा डेटा ओवर the internet किस तरीके से सिक्योर रहता है, कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है, उसके बारे में भी जो हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन और डिस्क्रिप्शन आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे after the distribution of public key. तो let's start with the first one, public announcement. Public announcement की जो हमारी की होती है ये जो है हमारी सबके लिए ब्रॉडकास्ट की जाती है। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे किसी भी टेलीविज़न पे या फिर किसी भी OTT platform पे जो है आपकी मूवीज़, आपके शोज़ जो है वो ब्रॉडकास्ट कर दिए जाते हैं, मीन्स वो लाइव चले जाते हैं। अब कीज़ भी जो है, कीज़ को आप कुछ नंबर समझ सकते हैं encryption decryption के लिए। तो मान लीजिए वो की जो है हमारी पब्लिकली ब्रॉडकास्ट कर दी गई सभी के लिए उन की नंबर्स के साथ, और वो की जो है सभी के लिए अवेलेबल है। तो जब की हमारी सभी के लिए अवेलेबल होगी, पब्लिकली कोई भी उसे देख सकता है, तो इसके अंदर एक मेजर वीकनेस जो है इस कॉन्सेप्ट की वो आती है फोर्जरी। Because आपके पास अगर कुछ ऐसी नंबर ऑफ कीज़ हैं जो कि सभी के लिए अवेलेबल है, तो उसके अंदर जो है अटैक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। रीज़न, जो हमारी की नंबर है उनसे जो है कोई भी की को क्रिएट कर सकता है और किसी दूसरे के होने का क्लेम कर सकता है और वो उस की के डेटा को ब्रॉडकास्ट कर सकता है। एज ए इंडिविजुअल आप जो है एक सिंगल की का यूज़ करेंगे डेटा को इनक्रिप्ट करने के लिए, बट अगर हैकर जो है उसके पास भी जो है उन सभी कीज़ का एक्सेस है, उन सभी कीज़ के नंबर है जिससे डेटा ब्रॉडकास्ट हो रहा है, तो वो किसी भी की को पिक करेगा और उससे जो ब्रॉडकास्ट हो रहा है उसको देख सकता है और वो किसी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के, किसी दूसरे इंडिविजुअल के होने का प्रिटेंड कर सकता है। तो यही जो है public announcement distribution पॉलिसी जो है हमारी पब्लिक की की, ये हमारी मेजर वीकनेस है फॉर्जरी की, और इसी की वजह से जो है अटैक होते थे। सेकंड इसके अंदर हमारी पब्लिक की पॉलिसी आती है, वो आती है पब्लिकली अवेलेबल directory. अब मेजर आपको कॉन्सेप्ट जो है वो पब्लिक की का पता होना चाहिए कि पब्लिक की आपकी किस लिए यूज़ होती है। ये चार जो है बस आपके उनके डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसीज है कि किस तरीके से जो है पब्लिक की डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। अब जैसे हमने पढ़ा फर्स्ट थी public announcement, जिसके अंदर पब्लिक कीज जो है वो ऑटोमेटिकली पब्लिक के लिए सभी के लिए जो अवेलेबल होती है। सेकंड आती है पब्लिकली अवेलेबल directory. इसके अंदर जो है हमारी पब्लिक की वो एक पब्लिक directory में सेव होती है। आप directory को समझ सकते हैं डेटाबेस की, डेटाबेस के अंदर आपकी नंबर ऑफ कीज जो है रजिस्टर्ड है, सेव है। यहाँ पे जो है अगर किसी इंडिविजुअल को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को जो है अगर कीज चाहिए, पब्लिक कीज चाहिए अपने डेटा को एनक्रिप्ट करने के लिए, तो उसे कुछ प्रोसेस फॉलो करना होगा, just like participant registration, access and allow to modify values at any time, की ऑर्गेनाइजेशन जो भी पब्लिक की को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है वो किसी भी टाइम जो है आपकी वैल्यूज़ को मॉडिफाई कर सकती है, बेसिकली आपकी पब्लिक की के नंबर्स को जो है मॉडिफाई कर सकती है। तो यहाँ पे जो है हमारा public announcement से जो है ये वाला कॉन्सेप्ट जो है public key distribution का वो ज़्यादा सिक्योर होगा, क्योंकि एक directory में जो है एक ऑर्गेनाइजेशन के पास जो है उन सभी पार्टिसिपेंट की लिस्ट होगी, उन सभी पार्टिसिपेंट्स का डेटा होगा जिन्होंने पब्लिक की को एक्सेस किया है। और इससे जो है अगर किसी पब्लिक की से डेटा ब्रीच भी होता है तो उस चीज़ को जो है हम उस directory में से फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सी की से जो है हमारा डेटा लीक हुआ है। अब ये जो है public-key authority, ये हमारी सेम एज directory होती है जैसे हमने ऊपर पब्लिक अवेलेबल directory पढ़ा, बट इसके अंदर जो है कुछ टाइटनिंग कंट्रोल होते हैं। टाइटनिंग कंट्रोल का मीनिंग है सिक्योरिटी जो है हमारी पब्लिक अवेलेबल directory की, उसको जो है एनहांस कर दिया गया और public-key authority का एक नया नाम दे दिया गया public-key authority. अब इसके अंदर जो भी यूज़र पब्लिक को पब्लिक की एक्सेस करने की इंफॉर्मेशन देता है या फिर एक्सेस देता है, उसका जो डेटा है सभी टाइप का डेटा उसके पास यूज़ होता है, और जो भी कीज़ नीडेड है रियल टाइम में, जिन भी कीज़ की रिक्वायरमेंट है वो जो है यूज़र directory से एक्सेस कर सकता है। तो आप देख सकते हैं कि जो कीज़ पब्लिकली अवेलेबल थी उन पर कोई भी अटैक कर सकता था, बट जब उस पर जो है हमने कुछ जो भी पर्सन, जो भी ऑर्गेनाइजेशन, जो भी इंडिविजुअल किसी की को एक्सेस कर रहा है, अगर उसका डेटा हम अपने पास रखते हैं और उसकी की की वैल्यूज़ को मॉडिफाई कर सकते हैं, तो इससे जो है हमारा डेटा सिक्योर रहेगा। Because hacker को नहीं पता कि उसे कौन सी की में से कौन सा डेटा मिलने वाला है, because उस की का जो एक्सेस है वो पर्टिकुलर यूज़र या फिर ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशन के पास ही होता है। अब लास्ट इसके अंदर सबसे सिक्योर्ड वर्जन आता है हमारा पब्लिक सर्टिफिकेशन।
अब प्रीवियस तीन में जो क्या था, हमारी कीज जो थी वो अवेलेबल थी सभी के लिए। सभी के लिए मीनिंग है कि उनके अंदर जो है कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एक्सेस कर सकती है पब्लिक की को और अपने डेटा को इनक्रिप्ट कर सकती है। बट यहाँ पे जो है पब्लिक की अथॉरिटीज़ या फिर public-key distribution की पॉलिसीज में एक कॉन्सेप्ट आता है पब्लिक सर्टिफिकेशन का, जिसके अंदर जो है सिर्फ ट्रस्टेड अथॉरिटीज़ को, वेरीफाइड अथॉरिटीज़ को, वेरीफाइड ऑर्गेनाइजेशंस को ही जो है हमारी पब्लिक की को एक्सेस करने का या फिर पब्लिक की को यूज़ करने का राइट है और वही जो है इस कीज़ को यूज़ कर सकते हैं। अब जब ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशन किसी पब्लिक की को यूज़ करेगी तो ऑर्गेनाइजेशन जो है उसको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगी जिसे हम पब्लिक की सर्टिफिकेशन बोलते हैं, जिससे जो है हमारी सिक्योरिटी मेंटेन रहती है और डेटा ब्रीच होने के चांसेस नहीं होते। अब इस सर्टिफिकेट के अंदर जो है टाइम बाउंडेशंस होती है कि अगर आप किसी पब्लिक की को एक्सेस कर रहे हैं तो उसका कुछ पीरियड ऑफ वैलिडिटी होता है या फिर पीरियड ऑफ राइट्स होते हैं कि आप कितने टाइम्स तक जो है पब्लिक की को जो है एक्सेस कर सकते हैं और अपने डेटा को इनक्रिप्ट कर सकते हैं। और यही जो इसका एक बेनिफिट है कि अगर ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशन या फिर अगर कोई इंडिविजुअल ट्रस्टेड इंडिविजुअल होने का प्रिटेंड करता है और उसके पास जो है हैकिंग टूल्स हैं या फिर कुछ हैकिंग नॉलेज है जिससे वो हमारी पब्लिक की के साथ जो है डेटा को स्टील कर सकता है, तो यहाँ पे जो है कुछ पीरियड ऑफ वैलिडिटी और राइट्स ऑफ यूज़ होते हैं जिससे जो है वो कंटिन्यूसली हमारी पब्लिक की को एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो जो हमारा पब्लिक सर्टिफिकेशन का public-key distribution पॉलिसीज़ के अंदर जो हमारा कॉन्सेप्ट है ये सबसे ज़्यादा सिक्योर्ड वर्जन है। और प्रीवियस थर्ड यूनिट के अंदर जो हमने सर्टिफिकेशन अथॉरिटी के बारे में पढ़ा था कि जो कि हमारी डिजिटल वर्ल्ड के अंदर certificates प्रोवाइड करती है किस फॉर्म में, ताकि आपका डेटा सिक्योर रहे वेबसाइट पे, जैसे कि हमने HTTPS और SSL के बारे में पढ़ा था। तो वही जो है कॉन्सेप्ट हमारा certificate authority का public-key distribution में भी यूज़ होता है और इसके अंदर जो है सिर्फ वेरीफाइड यूजर्स ही जो है आपकी पब्लिक की को एक्सेस कर सकते हैं। अब मैंने आपको SSL का एग्जांपल दिया, that is secure socket layer, जो कि सिक्योरिटी के लिए यूज़ की जाती है जब हम ओवर the internet कोई भी ट्रांसमिशन करते हैं मैसेज का या डेटा का। तो यहाँ पे कुछ Real world protocoals होते हैं जिसके अंदर जो है उन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करके हमारे डेटा को सिक्योर रखा जाता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे SSL that is secure socket layer को मेंशन किया गया है। ये जो है हमारे डेटा को सिक्योर करता है जब कोई भी डेटा हमारा ट्रांसफ़र होता है web browser और server के बीच में, मींस इंडिविजुअल या फिर क्लाइंट टू server या फिर server टू क्लाइंट के बीच में जब भी कोई डेटा ट्रांसफ़र होगा तो उसके अंदर जो है हम कैसे अपने डेटा को सेफ रख सकते हैं, उसके लिए SSL का यूज़ होता है, Secure Socket Layer का। ये काम कैसे करती है, जो SSL होती है वो हमारी काम करती है encryption प्रोसेस पे। Encryption प्रोसेस का अगेन मीनिंग, जहाँ पे encryption आएगा उसका मीनिंग है कोडिंग की, वो आपके डेटा को कोड कर देती है जो कि हैकर ईजिली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। एक लिंक जनरेट कर देती है जो कि web browser और web server के बीच में जो है मेंटेन रहता है, जिससे जो है जब भी डेटा पास होता है तो वो प्राइवेटली पास होगा और फ्री फ्रॉम अटैक रहेगा। तो ये हमारी SSL policy जो है इस तरीके से encryption प्रोसेस पे वर्क करती है। अब Secure Socket Layer जो है कुछ protocoals फॉलो करता है, उन चारों के नेम मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं और किस तरीके से प्रोटोकॉल यूज़ होगा वो मैं इस डायग्राम में आपको समझाऊंगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे चार प्रोटोकॉल है, SSL record protocol, handshake protocol, chain cipher spec protocol और अलर्ट प्रोटोकॉल। अब ये चारों प्रोटोकॉल जो है यूज़ होते हैं हमारे रियल वर्ल्ड प्रोटोकॉल में Secure Socket Layer के अंदर, जब encryption का प्रोसेस जो है वो कंटिन्यूसली एग्जीक्यूट हो रहा होता है। तो आप इस डायग्राम में देखेंगे यहाँ पे वो चारों जो है हमारे रियल वर्ल्ड प्रोटोकॉल SSL के वो यहाँ पे मेंशन है। अब जिस भी प्रोटोकॉल की रिक्वायरमेंट होगी एज पर नीड जो है ऑटोमेटिकली वो यहाँ से एग्जीक्यूट हो जाएगा और इस SSL के अंदर जो है पास हो जाएगा। और नीचे TCP that is transmission control protocol और IP protocol है जो कि हमारे क्लाइंट टू server और server टू क्लाइंट के बीच में नेटवर्क एस्टेब्लिश करता है। As per exam, as per GATE point of view जो हमारा हैंडशेक प्रोटोकॉल है ये जो है सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अगर आप हैंडशेक प्रोटोकॉल से रिलेटेड कोई भी कंटेंट देखना चाहते हैं या फिर समझना चाहते हैं तो आप इजीली ब्राउज कर सकते हैं, गूगल कर सकते हैं और हैंडशेक प्रोटोकॉल का आपको बहुत ही अच्छा कंटेंट जो है इजीली गूगल पे मिल जाएगा। और ये जो है हैंडशेक प्रोटोकॉल हमारे बहुत सारे डिफरेंट सब्जेक्ट्स में भी यूज़ होता है, just like computer network, computer organization and architecture. इस तरीके से बहुत सारे ऐसे हमारे इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स है या फिर कंप्यूटर सब्जेक्ट्स है जिसके अंदर हैंडशेक प्रोटोकॉल का डिस्कशन किया जाता है। Thank you.